बढ़िया बना है हमारा पालक का पराठा। अस्सलामुअलैकुम, welcome to Zayka with Ruby. आज मैं आपके साथ Liquid Dough से बने हुए पालक के पराठे बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसके लिए ना तो हमें आटा गूंदना पड़ता है और ना पराठों को बेलना पड़ता है। और आप देख ही सकते हैं ये कितने शानदार बनकर तैयार हुए हैं और देखिए कितने सॉफ्ट हैं, इतना मोड़ने के बाद भी नहीं टूट रहे हैं। इन पराठों को बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये खाने में बहुत ही मज़े के लगते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से एक हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा। video अगर पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने प्यारों के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं पालक का पराठा बनाना। ये मैंने थोड़ा सा पालक लिया है, इसकी मैंने जड़ वगैरह कट करके इसे तीन चार पानी से अच्छे से धोकर इसका सारा पानी निकाल दिया था। अब हम इसे सबसे पहले छोटा-छोटा कट कर लेंगे। मैं पालक को हमेशा कट करने के पहले ही वॉश कर लेती हूँ, इस तरह से इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बरकरार रहती है। इसे मैंने बिल्कुल छोटा-छोटा कट कर लिया है, तो अब हम इसे एक तरफ रख देंगे और चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। ये मैंने वन कप गेहूँ का आटा लिया है, इसे इस बाउल में शिफ्ट कर देंगे। अब इसमें हम हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे। आप नमक प्लीज़ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा और इसी के साथ ही वन फोर टी स्पून अजवाइन का ऐड कर देंगे। अब इसमें हम एक कटोरी बारीक कट किया हुआ पालक ऐड कर देंगे, जिसे अभी मैंने कट किया था। इस स्टेज पर आप इसमें हरी मिर्चों को भी छोटा-छोटा कट करके ऐड कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को सूखा ही मिक्स कर लेंगे, जिससे कि ये सारी चीज़ें आटे के साथ अच्छे से मिक्सअप हो जाएं। ये अच्छे से मिक्स हो गया है, तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। इसके लिए मैंने वन कप पानी लिया है। हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसे इस तरह से मिक्स करते जाएंगे। तो ये देखिए, ये अभी भी मुझे काफ़ी थिक लग रहा है, तो इस पॉइंट पर हम इसमें और पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसमें पूरा एक कप पानी ऐड कर दिया है। फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बैटर अभी भी मुझे काफ़ी ठीक लग रहा है। इस पॉइंट पर फिर से मैंने वन कप पानी लिया है और फिर से इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे इस तरह से मिक्स कर लेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, इस बैटर को रेडी करने में मुझे पूरा डेढ़ कप पानी लग गया है। ये देखिए, इस कप में अभी आधा कप पानी बचा हुआ है। इस स्टेज पर हम इसमें वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्चों का ऐड करेंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, आप इसकी जगह हरी मिर्चों को भी छोटा-छोटा कट करके ऐड कर सकते हैं। अब हमारा एकदम परफेक्ट बैटर रेडी हो गया है, जैसा हमें चाहिए था। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। अब इसे ढककर पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे, जिससे ये अच्छे से सेट हो जाए। पाँच मिनट हो चुके हैं, तो अब हम इसे ओपन कर लेंगे। अब ये अच्छे से सेट हो गया है, तो अब हम चलते हैं पराठा बनाने की प्रोसेस की तरफ। पराठा बनाने के लिए मैंने एक पैन लिया है, इसमें हम सबसे पहले घी से ग्रीस कर देंगे। आप इसकी जगह बटर या कुकिंग ऑयल भी ले सकते हैं। अब हम पैन को मीडियम हीट पर अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसमें दो से तीन चम्मच बैटर के ऐड करेंगे। आप जितना बड़ा पराठा बनाना चाहते हैं आप उसी के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर बैटर ऐड कीजिएगा। और हाँ, पराठों को हमें मीडियम फ्लेम पर ही कुक करना है, इसे लो या हाई फ्लेम पर कुक नहीं करना है। अब चम्मच की बैक साइड से इसे इस तरह से इवनली फैला देंगे। एक मिनट के बाद ही पराठा देखने में कुछ इस तरह का हो जाएगा। तो अब हम इसकी साइड को चेंज करेंगे। इस तरह से बहुत ही संभालते हुए इसके किनारों को छुटा लेंगे। पराठे को बहुत ही केयरफुली फ्लिप करेंगे, जिससे ये टूटे नहीं।
अब इस साइड इसमें थोड़ा सा घी ऐड कर देंगे। आप इसकी जगह मक्खन या कुकिंग ऑयल भी ले सकते हैं। मेरे घर में सबको देसी घी के पराठे ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैंने यहाँ पर देसी घी ऐड किया है। अब फिर से इसकी साइड को चेंज कर देंगे और दूसरी साइड भी इसमें देसी घी ऐड कर देंगे और दोनों ही साइड से इसे उलट पुलट कर ब्राउन स्पॉट आने तक सेक लेंगे। आप देख सकते हैं अब इसमें ब्राउन स्पॉट का आना भी शुरू हो गया है। पराठे को इस तरह से प्रेस करते हुए सेकेंगे जिससे कि पराठा एकदम इवनली कुक हो जाए और कहीं से भी कच्चा ना रहे। अब फिर से इसकी साइड को चेंज कर देंगे। आप देख सकते हैं ये कितना बढ़िया सिक गया है, कितने बढ़िया स्पॉट आ गए हैं इसमें। दूसरी साइड से भी इसे उसी तरह से घुमा घुमा कर प्रेस करते हुए सेक लेंगे जिससे ये दोनों ही साइड से अच्छे से सिक जाएं। ये दोनों ही साइड से एकदम अच्छे से सिक गया है, आप देख सकते हैं। अब हमारा पालक का पराठा बनकर बिल्कुल तैयार है। वाह, अब इसे एक प्लेट के ऊपर निकाल लेंगे। मैं आपको एक और पराठा बनाकर दिखाती हूँ। फिर से पैन के ऊपर उसी तरह से बैटर को ऐड कर देंगे। आप इस पराठे को घर पर मौजूद नॉर्मल तवे के ऊपर भी बना सकते हैं। फिर से बैटर को उसी तरह से इवनली फैला लेंगे। बैटर को बराबर से फैलाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो हमारा पराठा कहीं से मोटा और कहीं से पतला बनकर तैयार होगा। और इसे भी हमें उसी तरह से ही मीडियम फ्लेम पर ही कुक करना है। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से कुक हो गया है। तो अब इसकी साइड को चेंज कर देंगे और फिर से इसमें घी ऐड करेंगे और फिर से इसकी साइड को चेंज करके दूसरी साइड से भी इसके ऊपर घी लगा देंगे। इसे भी उसी तरह से घुमा घुमा कर प्रेस करते हुए सेक लेंगे जिससे कि पराठा एकदम अच्छे से सेक जाए। आप देख सकते हैं इसमें भी एकदम बढ़िया से ब्राउन स्पॉट आ गए हैं, ये भी अच्छे से सेक गया है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ कितना बढ़िया बना है हमारा पालक का पराठा। इसे भी उसी तरह से एक प्लेट के ऊपर निकाल लेंगे। सारे पराठे इसी तरह से बना लेंगे। तो मैंने यहाँ पर तीन पराठे बना लिए हैं। एक कप आटे के बैटर में इस साइज़ के हमारे पांच पराठे आराम से बन जाते हैं, बाकी के मैं बाद में बना लूँगी। तो ये देखिए हमारे पराठे कितने बढ़िया बनकर तैयार हुए हैं। इन्हें देखने से तो लग ही नहीं रहा है कि इन्हें मैंने Liquid Dough से बनाया है। देख सकते हैं हमारे पराठे कितने सॉफ्ट बने हैं। मैं आपको इस तरह से इसे दबा कर भी दिखाती हूँ। ये देखिए ये बिल्कुल भी नहीं टूटा है और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। ना डो गूंदने की ज़रूरत है, ना पराठों को बेलने की ज़रूरत है। और इस तरह से तोड़ने पर देखिए कितनी आसानी से टूट रहा है और खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होता है। तो आपको मेरा ये Liquid Dough से पालक का पराठा बनाने का मेथड कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आई हो तो please like, comment, share and subscribe to my channel. तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट video में एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।